Hello everyone, welcome back to day 36 और हम 100 डेज कर रहे थे प्रैक्टिस JEEAdvanced के LogicalProblems की। डे 36 पे आज अपन स्पेसिफिकली differential equation और एरिया पे अपन फोकस करने वाले। तो फटाफट से अपन इसके क्वेश्चंस पर आ जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन अगर अपन देखेंगे तो यहाँ पर हमें एक लाइन दे रखी है, सिंपल क्वेश्चन है। तो इस लाइन का और एफ इनवर्स एक्स का कोऑर्डिनेट एक्सिस एक्स और वाई एक्सिस के साथ एरिया दे रखा है और बी पूछा है। तो अपन पहले एफ इनवर्स एक्स निकाल लेते हैं और फिर ग्राफ से देख सकते हैं। तो जैसे ये पहली लाइन है, ये लाइन आप कैसे बनाएंगे डायग्राम से समझते हैं। तो जैसे y बराबर nine x by twenty five plus b है, तो अगर आप y बराबर ज़ीरो कर देते हैं, है ना, तो x एक्सिस को कट करेगा ये कहाँ पे, minus twenty five b by nine comma zero पे। और अगर आप x को यहाँ पर ज़ीरो कर देते हैं तो उसके केस में ये y को कट करेगा ज़ीरो कॉमा बी पे। तो इसके केस के अंदर ये यहाँ से एक इस तरह से पास होती हुई एक लाइन बन जाएगी। इनवर्स आपको निकालना आता है, सिंपल स्ट्रेट लाइन ही है। तो y बराबर nine x by twenty five plus b, इसका इनवर्स कैसे निकाल सकते हैं, ट्रांसपोज करेंगे तो x को y के टर्म्स में लिख सकते हैं twenty five by nine times y minus b, यानी कि जो आप f इनवर्स x की बात कर रहे हैं, ये f इनवर्स x जो आपके पास है ये हो जाएगा twenty five by nine x minus b. तो अब इसके केस के अंदर इनवर्स है तो ये यहाँ पे b कॉमा ज़ीरो है ना, और दूसरे केस के अंदर x ज़ीरो कर दोगे तो फिर ये यहाँ से जाएगा zero comma minus twenty five b by nine, और इस तरह से आपका ग्राफ बन जाएगा। और कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ इसका एरिया पूछ रहा है तो ये आगे जाके कहीं ना कहीं मीट करेंगे। अब अगर आपको इनवर्स की प्रॉपर्टी याद है तो आपको पता होना चाहिए कि ये दोनों कहाँ पे मीट करेंगे, y बराबर x पे। तो ये पॉइंट अगर आप निकालना चाहते हैं तो आप इसके अंदर डायरेक्टली y बराबर x पुट कर सकते हैं, तो x बराबर nine x by twenty five plus b आ जाएगा। यहाँ से अपन सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से x बराबर nine x by twenty five plus b को सॉल्व करने पर आपके पास x की वैल्यू आ जाएगी twenty five b by sixteen, यानी कि ये जो पॉइंट है y बराबर x पे, ये twenty five b by sixteen comma twenty five b by sixteen. तो ऐसे दो ट्राइंगल्स हैं यहाँ पे, तो एक का एरिया निकाल के डबल कर देते हैं, तो टू टाइम्स हाफ इंटू ये बेस है आपका b और हाइट है twenty five b by sixteen, ये फोर्टी नाइन के बराबर कर देंगे। अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो यहाँ से b स्क्वायर आ रहा है forty nine into sixteen by twenty five, root लेंगे तो seven into four by five ये आंसर हो जाएगा। तो इनवर्स निकालना, इनवर्स की प्रॉपर्टीज और बेसिक एरिया ये हमें आना चाहिए। 42 के अंदर हमें एग्जैक्ट एरिया तो यहाँ पे नहीं निकाल पाएंगे sine x plus cos x by x के इंटीग्रेशन से, पाई से टू पाई के बीच, थ्री पाई के बीच में बोला है, तो यहाँ अपन अप्रोक्सीमेशन यूज कर सकते हैं। तो इसको सैंडविच बना देंगे दो कर्व्स के बीच में, तो पाई से थ्री पाई में एक्स तो पॉजिटिव है, तो आपको mod sine x plus cos x लेना, ये भी पॉजिटिव ही होगा। तो बेसिकली आपको इसके केस के अंदर करना क्या है, सिंपली एरिया के लिए, क्योंकि ऊपर नीचे दोनों पॉजिटिव हैं, कहीं नेगेटिव जा नहीं रहा है, तो आपको ये इंटीग्रेशन करना है। तो इसके अपन दो टुकड़े कर देते हैं। सबसे पहला इंटीग्रल अपन यहाँ पर लिख देंगे पाई से two pi mod sine x plus मॉड ऑफ कॉस एक्स और अपॉन में एक्स, और प्लस के अंदर हमारे पास आ जाएगा टू पाई से थ्री पाई, फिर से यहाँ पे लिख देंगे mod sine x plus cos x और अपॉन में एक्स। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, जैसे आपको इसको अप्रोक्सीमेट करना है तो डिनोमिनेटर बड़ा होता है तो वैल्यू कम हो जाती है, है ना। और अब इसको करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डिनोमिनेटर मिनिमम पाई है तो यानी कि ये mod sine x plus cos x जो आएगा और अपॉन में अगर पाई कर दूँ तो उससे ये छोटा हो जाएगा। इस इंटीग्रल को अगर मैं आई वन बोल दूँ तो आई वन इससे आपका छोटा हो जाएगा, और टू पाई रख दें अगर उसकी जगह तो mod sine x plus cos x upon two pi से बड़ा हो जाएगा। अब इसके केस के अंदर sine x plus cos x को अगर आप रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड करोगे तो ये root two sine of x plus pi by four बनेगा। आप x plus pi by four को टी भी ले सकते हो, लिमिट चेंज हो जाएगी। पर मुद्दे की बात यह कि मॉड के अंदर साइन साइन एक्स फंक्शन है, उसका टाइम पीरियड पाई होता है। तो आप x plus pi by four t मान के आप चाहो तो pi minus pi by four से two pi minus pi by four करो, चाहे हंड्रेड पाई से हंड्रेड एंड वन पाई करो, लेंथ पाई है तो आप इसको सिंप्लीफाई करके डायरेक्टली ऐसा भी लिख सकते हो कि भाई ये root two times mod sine t का इंटीग्रेशन हो गया कहाँ से कहाँ, जीरो से पाई के बीच, पीरियोडिक है। तो ये ऊपर न्यूमरेटर में आ जाएगा टू रूट टू, यानी ये two root two by pi से छोटा है, सेम चीज़ यहाँ है, तो ये two root two upon two pi से क्या हो जाएगा बड़ा, यानी कि आपका ये जो आई वन आया है फर्स्ट पाई से टू पाई वाला इंटीग्रेशन, ये two root two upon two pi से two root two upon pi के बीच में। सेम अप्रोच आप यहाँ पे भी यूज़ कर सकते हो, तो इधर जैसे आ गया टू पाई, इधर नीचे ले लेंगे थ्री पाई, तो इसके बीच में लाई करेगा, फिर से पीरियोडिक है, फिर से वही इंटीग्रल, तो यहाँ भी two root two two root two आ जाएगा। तो दो इंटीग्रल्स का सम है आई वन आई टू, है ना। तो I one plus I two की अगर रेंज निकालें तो मिनिमम वैल्यू के लिए दोनों की मिनिमम वैल्यू अपन ऐड कर देंगे, तो two root two upon pi तो कॉमन आ रहा है, one by two plus one by three हमें आता है, और छोटा किससे हो जाएगा, two root two by pi common आ रहा है, one plus one by two हमें आता है। तो यहाँ से अब आपको रूट टू की अप्रॉक्सीमेट वैल्यू पता है और उसके साथ साथ आपको यहाँ पर इसके केस के अंदर पाई की भी अप्रॉक्सीमेट वैल्यू पता है। तो ये जो आपका आंसर आएगा वो इसी का एक सबसेट होगा। अपन ने और अच्छा आंसर दे दिया जो ऑप्शन में बोला उससे भी स्ट्रिक्ट बाउंड्स अपन ने बता दिए। तो अप्रोक्सीमेशन न सिर्फ इस तरह का सैंडविच लिमिट में या डेफिनेट इंटीग्रेशन में भी बना सकते हो, बट एरिया में भी कर सकते हो। नेक्स्ट में आपको इनके बीच का area under the curve निकालना है ए के टर्म्स में वाई एक्सिस के साथ, और फिर ये लिमिट कैलकुलेट करनी है। तो ग्राफ बना लेते हैं बेटा, ए पॉजिटिव है तो ई की पावर ए माइनस एक्स ऐसा आएगा, है ना, जीरो पे ई की पावर ए वैल्यू है जो कि वन से बड़ी होगी क्योंकि ए पॉजिटिव है, इसलिए ई की पावर एक्स नीचे से जाएगा। दोनों को अगर आप यहाँ पे बराबर कर देंगे तो एक्स और a minus x a by two पे बराबर होता है। तो आपको वाई एक्सिस के साथ ये वाला एरिया चाहिए, तो इसके अंदर आप जीरो से ए बाई टू इंटीग्रेट कर देंगे ऊपर ई की पावर ए माइनस एक्स है और माइनस में ई की पावर एक्स। तो इंटीग्रेशन करेंगे तो माइनस ई की power minus a minus x minus e की पावर एक्स, ऐसा आपके पास आ जाएगा। फिर आप लिमिट आई थिंक आराम से लगा सकते हैं। तो फाइनल लिमिट लगाने के बाद आपके पास जो वैल्यू आएगी वो वाली वैल्यू हो जाएगी अपने पास, अगर अपन यहाँ रखें तो क्या आ रहा है, तो अच्छा यहाँ माइनस लगा दी, सॉरी यहाँ माइनस नहीं आएगा। तो वैल्यू रखें अगर अपन तो यहाँ पर आपके पास आएगा ई की power a minus two e की power a by two plus one. तो न्यूमरेटर में ये जो एस है ये बन जाएगा, इसको ध्यान से देखने पर इसका होल स्क्वायर। स्टैंडर्ड लिमिट के लिए नीचे ए बाई टू का होल स्क्वायर चाहिए, तो उसके लिए टू स्क्वायर से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देते हैं क्योंकि यहाँ ए स्क्वायर है। तो ये पूरी स्टैंडर्ड लिमिट आपकी वन बन जाएगी और आंसर आ जाएगा वन बाय फोर। तो अच्छा सवाल था, मिक्स्ड क्वेश्चन था, लॉजिक पे फोकस करना क्वेश्चन से ज़्यादा। नेक्स्ट वाला जो है ये भी एक तरह से डेफिनेट इंटीग्रेशन का है। अब इसमें एरिया में आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि डोमेन रेंज पॉजिटिव है, तो ग्राफ फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही है। तो डायरेक्टली जो आप एरिया बाउंडेड ले रहे हो एक्स एक्सेस और एक्स बराबर टी के बीच में, तो आप इसके केस में ज़ीरो से शुरू होगा, तो आप क्या कर सकते हो, ज़ीरो से लेकर के t f x d x, ये हाफ हो जाएगा इस ट्रायंगल से जो एरिया बन रहा है उसके साथ। ट्रायंगल कैसा होगा, ज़ीरो ज़ीरो, उसी हॉरिजॉन्टल लेवल पे टी ज़ीरो और वर्टिकल पे टी कॉमा एफ टी। तो यहाँ पर बेस की लेंथ टी है और हाइट एफ ऑफ टी के बराबर है, तो इसका मतलब ये हाफ है, किसका हाफ है, ट्रायंगल का half into T into F T. तो कुछ ऐसा बन गया। अब आप यहाँ पे देख सकते हो इसकी जो भी आपको वैल्यू कैलकुलेट करनी है वो अब अपन यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हैं। दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर देंगे, तो डिफ्रेंशिएट करने पर आपके पास लेफ्ट साइड में एफ ऑफ टी आ जाएगा, राइट साइड में वन बाय फोर तो है ही, और f of t plus t f dash t. अब आप यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो थ्री एफ टी आ जाएगा टी एफ डैश टी। तो आप यहाँ पे क्या करें, थ्री के नीचे टी भेज सकते हैं और एफ डैश के नीचे एफ भेज सकते हैं। अब इंटीग्रेट कर लेंगे तो three L N T, constant को एल एन सी लिख लेता हूँ क्योंकि लॉग है, और इधर एल एन एफ आ जाएगा। तो ये कंबाइन कर लेंगे, टी की पावर में चला जाएगा तो सी टी क्यूब आ रहा है f of t, f of t आ रहा है सी टी क्यूब। तो अगर अपन सी वन ले लें तो एफ टी बराबर टी क्यूब यानी एफ एक्स बराबर एक्स क्यूब। तो functional equation area under the curve से भी बन सकती है, ज़रूरी नहीं सिर्फ डेफिनेट से बनाई जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है बट बहुत सिंपल है अगर आपने एक लॉजिक पकड़ लिया तो। फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर एरिया चाहिए y बराबर जीरो यानी कि एक्स एक्सिस के साथ इस कर्व का। ये वाला कर्व क्या है बेटा, अब देखने पे तो पता नहीं चल रहा क्या होगा, लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो साइन इनवर्स कॉस इनवर्स जब भी हो डोमेन का ध्यान रखा करो, माइनस वन से वन होना चाहिए। तो आप इसको सॉल्व करोगे, अब नेगेटिव से तो बड़ा ही होगा ए की पावर फोर प्लस वन, इसको कैसे सॉल्व करें, वन और वन कट जाएगा तो ए की पावर फोर नेगेटिव तो नहीं हो सकता, जीरो हो सकता है। तो ए की वैल्यू आ रही है ए बराबर जीरो।
तो a बराबर जीरो रखोगे तो sine inverse one plus cos inverse one minus tan inverse one, तो ये pi by two minus pi by four, तो ये लाइन आ गई x बराबर पाई बाई फोर। तो आपको आइडेंटिटी कर्व, आइडेंटिटी कर्व का क्या मतलब है, y बराबर x, तो y बराबर x लाइन का एरिया पाई बाई फोर और y जीरो के साथ निकालना है। तो ये भी पाई बाई फोर होगा, ये भी पाई बाई फोर, ट्राइंगल का एरिया कद्दू आएगा half into pi by four into pi by four. तो ये सिंपल था, बट हाँ डोमेन वाली आईटीएफ की बात हमें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट अब हम कुछ डिफरेंशियल इक्वेशन के प्रॉब्लम्स देखने वाले हैं। तो इसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे डायरेक्टली ये लीनियर नहीं है पर ये रिड्यूसिबल टू लीनियर है, इसको आप लीनियर में कन्वर्ट कर सकते हो। ट्रिक कैसी है, कैसे, तो लीनियर में क्या होता है आई थिंक आपको पता होगा, d y by d x plus p of x into y बराबर क्यू ऑफ एक्स। अगर ऐसी फॉर्म में आ जाती linear equation y with respect to x, तो एक इंटीग्रेटिंग फैक्टर आता है ऐसा, इसको लेफ्ट साइड में y से मल्टीप्लाई करते हैं, राइट में क्यू एक्स का मल्टीप्लिकेशन इस इंटीग्रेटिंग फैक्टर के साथ करके इंटीग्रेट कर लेते हैं। तो आप tan y sin y से डिवाइड कर दो बेटा, तो ये tan y sin y से डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा cot y cosec y d y by d x, कुछ इस तरह से। tan y को tan y sin y के साथ करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा कोसेक y बाई एक्स और वन बाई एक्स। अब आप यहाँ पे क्या करो, कोसेक का डिफरेंशिएशन माइनस कोसेक कॉट होता है, तो माइनस के कोसेक y को t ले लो, तो ये जो पार्ट है ना बेटा ये d t by d x बन गया। फिर ये वाला जो पार्ट है आपके पास ये माइनस टी बाई एक्स बराबर वन बाई एक्स। अब इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे आप, तो e की पावर में माइनस वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन, तो वन बाई एक्स का एल एन एक्स होता है, माइनस ऊपर जाएगा तो e की पावर में एल एन में वन बाई एक्स होगा, e की पावर और एल एन हटेंगे तो वन बाई एक्स ही आएगा, तो ये बन जाएगा t into one by x और राइट साइड में वन बाई एक्स स्क्वायर के साथ वन बाई एक्स मल्टीप्लाई होगा, तो ये बन जाएगा आपके पास one by x cube. One by x cube का इंटीग्रेशन हमें आता है तो वो बन जाएगा एक्स की पावर माइनस टू और अपॉन में टू, तो ये आ जाएगा minus one upon two x square plus में कर देंगे सी और टी की जगह माइनस कोसेक एक्स रख के एलसीएम ले लेंगे। ठीक है, तो लॉजिकल था, बट अगर आपको ये पता था पहले से तो आपको बहुत आसानी से हो गया होगा। नेक्स्ट जो होता है ये सेम कर्व में क्या होता है, एक ही डेफिनेशन से दो ब्रांचेस बन जाती है, जैसे ये है तो y बराबर उधर रूट लेंगे और x भेजेंगे तो x प्लस माइनस x की पावर थ्री बाई टू। तो पहली वाली जो ब्रांच आप देख रहे हो x पॉजिटिव पे इसका डिफरेंशिएशन पॉजिटिव आ रहा है, नेगेटिव पे भी वैसा ही आ रहा है, पर नेगेटिव रख नहीं सकते डोमेन में। दूसरी ब्रांच पॉजिटिव नेगेटिव दोनों हो सकती है क्योंकि बीच में माइनस है, तो जीरो पे वैल्यू जीरो है तो पहली ब्रांच इंक्रीज करेगी, दूसरा आप देखोगे डिफरेंशिएट करके कुछ इंक्रीज करके डिक्रीज कर सकते हैं। कहने का मतलब है इन दोनों ब्रांच के बीच का आपको एरिया चाहिए x बराबर वन तक। तो इस तरह के कर्व्स प्लीज ध्यान रखना, क्लोज लूप या एरिया बिटवीन टू ब्रांचेस आ सकते हैं। तो इसके लिए क्या करोगे आप, जीरो से वन x प्लस एक्स की पावर थ्री बाई टू में से आप सब्ट्रैक्ट कर लोगे किसको, x माइनस एक्स की पावर थ्री बाई टू, तो ये बन जाएगा टू टाइम्स एक्स की पावर थ्री बाई टू का इंटीग्रेशन जीरो से वन। ये आप बड़ी आसानी से कर सकते हो। तो आइडिया ध्यान रखना, सेम इक्वेशन दो कर्व को रिप्रेजेंट कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिंपल है, डिफरेंशियल इक्वेशन है, फिर से वही बनाएंगे। और यहाँ पे प्रिमिटिव का मतलब इंटीग्रल होता है। तो बोल रहा है f of x is defined और उसका स्मॉल एफ ऑफ एक्स का जो प्रिमिटिव है यानी स्मॉल एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रल कैपिटल एफ एक्स। तो डिफरेंशिएट कर दे बेटा, तो स्मॉल एफ ऑफ एक्स आ जाएगा एफ डैश एक्स। तो पहले लीनियर डिफरेंशियल बनाकर कैपिटल एफ डैश एक्स निकाल लेते। तो अभी मैं कैपिटल एफ डैश एक्स को d y by d x लिख लेता हूँ और यहाँ पे एफ ऑफ एक्स को वाई लिख लेता हूँ, कॉस एक्स इंटू वाई, और राइट में आ जाएगा ऐसा। तो आप यहाँ से क्या कर लोगे, आप यहाँ से लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन सॉल्व करके कैपिटल एफ एक्स जो वाई है हमारा, इसको माना था, ये निकालोगे, फिर डिफरेंशिएशन स्मॉल एफ एक्स आ जाएगा। और इंटीग्रेशन ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान है, आप कर सकते हैं ना। कैसे करेंगे, कॉस एक्स का इंटीग्रेशन साइन एक्स होता है, तो वाई के साथ ई की पावर साइन एक्स आ जाएगा। राइट साइड में अगर अपन जाएंगे तो साइन टू एक्स को आप चाहो तो two sine x cos x लिख सकते हो, है ना। और ई की पावर साइन एक्स आपके पास यहाँ आ गया, नीचे वन प्लस साइन एक्स का होल स्क्वायर। तो अब यहाँ सब्सटीट्यूशन यूज करना पड़ेगा, डायरेक्ट नहीं आएगा। तो आप साइन एक्स को टी ले लेंगे बेटा, तो cos x d x d t हो जाएगा, तो ये बन जाएगा टू टाइम्स साइन एक्स ई की पावर है साइन एक्स, नीचे वन प्लस टी का होल स्क्वायर। अब ये हमने लास्ट क्लास में बात करी थी, जिन्होंने नहीं देखा पिछला लेक्चर देख सकते हैं। तो ये डायरेक्ट इंटीग्रेशन करने लायक फंक्शन हो सकता है। अगर ई की पावर एक्स में f x plus f dash x है और आप इसका इंटीग्रल कर रहे हैं बेटा, तो ये एक्चुअली ई की पावर एक्स एफ एक्स का ही डिफरेंशिएशन है, तो इसका इंटीग्रल हो जाता है। इसी आइडिया को यहाँ पे यूज करते हैं। ऊपर टी में आप वन ऐड और सब्ट्रैक्ट कर दो, टी को आप one plus t minus one लिख दो, तो वन प्लस टी कट जाएगा, तो ई की पावर टी के साथ बचेगा एक नीचे वन प्लस टी और माइनस के अंदर आ जाएगा ई की पावर टी के साथ वन प्लस टी का स्क्वायर। तो one plus t, one upon one plus t का डिफरेंशिएशन है minus one upon one plus t whole square, यानी इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा ई की power t upon one plus t plus में एक आप लगा देंगे सी। तो ई की पावर साइन एक्स से डिवाइड करके फिर एक डिफरेंशिएशन कर लो। तो आसान था और आप इसको आराम से कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो आपको डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर बताना है और यहाँ पर क्या है कि फैमिली ऑफ सर्कल्स है और दो एक्सटर्नल सर्कल्स को ये टच कर रही है, है ना। तो टू, ये सी नहीं होगा <laughs> सी रोनाल्डो, तो ये इज है। तो इसके केस में ऑर्डर ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन पूछिए, जो दो गिवन, अब दो गिवन सर्कल है ना, तो इनके सेंटर फिक्स है। तो मान लो आप डायरेक्टली नहीं विजुअलाइज कर पा रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसके केस के अंदर ऐसा सोच सकते हो कि कोई सेंटर है सी वन, ये सी टू है।
और इनका कोई रेडियस होगा आर वन आर टू, तो C one C two R one R two सब पता है, सर्कल एक्सटर्नली टच कर रहा है। अब ये इंपॉर्टेंट बात है, इसके सेंटर का जो लोकस होगा ये हाइपरबोला होगा। कैसे? हाइपरबोला की प्रॉपर्टी होती है बेटा कि दो फिक्स पॉइंट से डिस्टेंस का डिफरेंस अगर कांस्टेंट आता है तो वो दोनों फिक्स पॉइंट फोकस होते हैं और जो डिफरेंस होता है टू ए के बराबर वो ट्रांसवर्स एक्सिस हो जाता है। सेम क्वेश्चन को आप ट्राई करें, जैसे ये हाइपरबोला है, आप ट्राई करें कि एक एक्सटर्नल एक इंटरनल है तो क्या आएगा। कमेंट्स में मैं आपके आंसर का वेट करूंगा, तभी मुझे पता चलेगा कि आप पूरा वीडियो सिंसियरली फॉलो कर रहे हो। तो फिलहाल हाइपरबोला प्रूफ कैसे करूंगा, दोनों सेंटर्स के बीच का distance C C one R plus R one, इसी तरह सी सी टू करेंगे बेटा तो ये आर प्लस आर टू आ जाएगा। तो अगर सब्ट्रैक्ट कर दें इसे तो आर हमें पता नहीं है, कट हो जाएगा, सी वन सी टू पता है, तो सी वन सी टू जो है ये आपके हाइपरबोला के फोकाई हो जाएंगे और R one minus R two की लेंथ ये आपकी ट्रांसवर्स एक्सिस हो जाएगी। तो इसका मतलब सेंटर जो आ रहा है ना आपके पास, ये एच कॉमा के या कुछ भी मान लो, तो ये हाइपरबोला का लोकस है। तो अब इसके केस में अगर अपन यहाँ पे बात करें कि भाई हमें तो चाहिए फैमिली ऑफ सर्कल्स, तो आप उसके केस में क्या करते हैं कि भाई सेंटर से सर हम तो लेंगे डिस्टेंस और उसका स्क्वायर जब हम करेंगे तो वो आर स्क्वायर आ जाएगा। अब जितने वेरिएबल उतने ही हमें यहाँ पे डिफरेंशिएशन, उतना ही ऑर्डर होता है। तो अगर आप यहाँ पे देखने की कोशिश करें तो C C one C C two के बीच का डिस्टेंस कांस्टेंट आ रहा है, तो सी वन जो है ये सी टू जो है आपको पता है, तो एच कॉमा के के अंदर ये एक इक्वेशन आ गई है, आप इसको function of h comma k मान लो जो कि कांस्टेंट आ रहा है। तो इसका मतलब आप क्या कर सकते हो, आप ये जो के है इस के को आप एच के टर्म्स में लिख सकते हो, मान लो जी ऑफ एच। और अब जब सी सी वन की बात करेंगे, सी वन आपका कांस्टेंट था, सी आपका एच कॉमा के है जो आपका एच और जी एच का फंक्शन है, आर वन कांस्टेंट है, तो आर भी आपका एच के टर्म्स में ही आ जाएगा। यानी आप के को भी हाइपरबोला जो आप निकालोगे उसकी इक्वेशन से के को भी आप एच के टर्म्स में लिख सकते हो, और इस रिलेशन की हेल्प से सी सी वन और आर वन पता है तो आप आर को भी एच के टर्म्स में लिख सकते हो। तो बेटा एक ही पैरामीटर होगा, इसलिए एक ही डिफरेंशिएशन चाहिए और ऑर्डर भी वन आएगा। आज के लास्ट सवाल पर आते हैं। इसके केस के अंदर अपन यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से इसको अटेम्प्ट करेंगे। तो कई बार हमें directly homogeneous substitution, variable separation या लीनियर या रिड्यूसेबल टू लीनियर नहीं चमकता, तो हो सकता है वो एग्जैक्ट फॉर्म हो। तो जैसे यहाँ पे y से आप डिवाइड कर दो क्योंकि वो एल एन वाई का डिफरेंशिएशन है, फायदा क्या होगा बताता हूँ। तो x d y by y minus d x, पूरे को y से किया है तो इधर आ जाएगा two x cube sine x d x और x की power four cos x d x. अब देखो बेटा ध्यान से देखो आप इसके केस के अंदर ये एल एन वाई का डिफरेंशिएशन है, x एज इट इज, ये x का डिफरेंशिएशन।
तो अच्छा यहाँ एल एन वाई था और L N y as it is. तो अपन यहाँ पे क्या करते हैं, u dash v minus u v dash upon v square बनाने की कोशिश करते हैं। तो ऊपर नीचे आप एक्स स्क्वायर से डिवाइड कर दो, तो ये बन जाएगा x into differentiation of L N y minus L N y into differentiation of x, है ना, u dash v minus u into v dash. तो नीचे वी स्क्वायर से डिवाइड कर दिया ताकि एग्जैक्ट फॉर्म बन जाए। एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे बेटा तो ये two x sine x d x plus x square cos x d x बनेगा, जो खुद भी एक एग्जैक्ट फॉर्म है। कैसा है ये एग्जैक्ट फॉर्म, देखो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स और साइन एक्स का डिफरेंशिएशन कॉस एक्स। तो ये ऑब्जर्वेशन बहुत शानदार चीज होती है ना। तो इसके केस के अंदर ये आ गया L N of y by x का डिफरेंशिएशन और दूसरा वाला आपके पास आ गया d of x square sine x. अब आप यहाँ पे सिंपली क्या कर देंगे, इंटीग्रेट, तो L N of y by x ये आ जाएगा बेटा एक्स स्क्वायर साइन एक्स, उधर भेज देंगे तो माइनस का हो जाएगा, बस माइनस का x square sine x plus c. तो आप पहले यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स और फिर आप ई की पावर में ले जा सकते हैं। तो आई होप आपको आज के इस लेक्चर से एरिया का और डिफरेंशियल का थोड़े से अच्छे सवाल मिले हो, लॉजिकल सवाल मिले हो। तो नेक्स्ट वाले लेक्चर के अंदर अपन डिफरेंशियल की बात करेंगे और स्ट्रेट लाइंस पर आ जाएंगे, कोऑर्डिनेट की तरफ जा रहे हैं। तो, तो डे 37 पे मिलेंगे। अगर नए हैं चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। 35 डेज का रिवीजन ऑलरेडी हो चुका है, डिस्क्रिप्शन के अंदर पूरी प्लेलिस्ट दे रखी है और प्लेलिस्ट के साथ साथ आपको सारे सेशन पीडीएफ में मिल जाएंगे। और भी बातें डिस्क्रिप्शन में एक बार देख लें और कमेंट करके बताएंगे आज 10 में से कितने सवाल किए हैं। आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जो जेईई की तैयारी कर रहे हैं, उनका भी भला हो जाएगा। और 100 डेज तक बने रहेंगे तो आप भी बने रहिए और मेहनत करते रहिए। मेंस टू एडवांस सब बहुत अच्छा होगा। So thank you for being on the channel. और कल एक बहुत ही शानदार पॉडकास्ट आ रहा है, तो स्पेशली जो बच्चे नए हैं या जो अभी भी एक्सप्लोर करना चाहते हैं अपने इंटरेस्ट, वो उसे ज़रूर देखें। आपके नोन भी अगर कोई है नाइन टेंथ के अंदर जिनको मैथ्स पसंद है, तो कल एक बहुत अच्छा पॉडकास्ट आएगा। तो कल मिलते हैं शाम को, उससे पहले डे 37 और कुछ यूट्यूब शॉर्ट्स के साथ सुबह मिलेंगे। Thank you everyone.